महादेव जी आज आपसे कह रहे हैं, इस महीने प्रचुर आशीरवाद की वर्षा के लिए तैयार हो जाए जो आपके दिनों को आनंद, स्वास्थ्य और समरिद्धी से भर देगी. अगर आप महादेव जी पर विश्वास करते हैं, तो इस विडियो को लाइक करें. मेरे बच्चे, ये सप्ताह आपके लिए एक विशेश वादा लेकर आया है. अपने आपको जीत और आशीरवाद की एक श्रिंखला के लिए तैयार करें, जो अदबुत चमतकारों की एक श्रिंखला की तरह सामने आएगी. भागिशाली संख्या 1111 चमतकार मेरी पहुच के भीतर हैं. मेरे पास असंभव को वास्तविक्ता में बदलने की शक्ती है. मैं आपकी टूटन को सुधारूंगा, रिष्टों को सुधारूंगा, और आप पर और आपके परिवार पर प्रचुरता बरसाऊंगा. इसे विश नोसे परे आशीरवाद देने के लिए उत्सुख हूं. मेरा आशीरवाद आप पर और आपके प्रियजनों पर बरसता रहेगा. मैं आपको असीम रूप से आशीरवाद देना चाहता हूं, जब तक आपका प्याला न भर जाए तब तक आप पर आशीरवाद बरसाता रहू लेकिन आशीरवाद पाने के लिए आपको इस विडियो को अंत तक देखना होगा. जैसे ही आप आज रात आराम करेंगे, एक असाधारन चमतकार जिसके लिए आपने पूजा की है, वो आपके दर्वाजे पर आ जाएगा. अगले पांच दिनों में आपका जीवन आश्च तर्य चकित कर देंगे. तुम्हारे लिए मेरा प्यार कभी खत्म नहीं होता, ये कभी विफल नहीं होता, हार नहीं मानता, या खत्म नहीं होता. मैं तुमसे वैसे ही प्यार करता हूँ जैसे तुम हो, तुम्हारी सभी कमजोरियों के साथ. जब आप कमजोर महसूस करते है तो मैं ही आपको मजबूत बनाता हूँ, जब आप बीमार होते हैं, तो मैं आपको ठीक करता हूँ, और जब विक हो जाते हैं, तो मैं शांती और प्यार वापस लाता हूँ, मैं अविश्वसनिय चमतकार करता हूँ, ऐसे काम करता हूँ, जो असंभव लगते हैं, मैं विशा विशाल परवतों, विशाल समुद्रों को हटा सकता हूं और बीमारों को ठीक कर सकता हूं। मेरे लिए कुछ भी कथिन नहीं है। आपके लिए आश्चर्य मौजूद है। मैंने पहले ही उपचार, स्वतंत्रता, धन और अच्छा स्वास्थे स्थापित कर दिया है। जिसक मैं दूसरों से उतना प्यार नहीं करता तो मुझे माफ कर देना। मुझे दिखाओ कि मैं अपने जीवन में कथिन लोगों की जरूरतों को इस तरह से कैसे पूरा कर सकता हूं। जिससे आप प्रसन हों। पुष्टी करने के लिए हर हर महादेव टाइप करें। महादेव जी कहते हैं मेरे बच्चे अगले दो महीने अच्छाई से भरे हैं। मैं एक प्यारा महादेव जी हूं। जो चंगा कर सकता है, पुनरस्थापित कर सकता है और सकारात्मक बदलावला सकता है। मैं स्वास्थ्या, भावनाओं और पैसों की चिन्ताओं में मदद कर सकता मैं हमेशा आपके आशूओं को जानता हूँ, आपका दर्द सुनता हूँ, मैं देखता हूँ, सुनता हूँ और सही समय पर आपकी मदद करूंगा। अगले दो महीने आपके लिए अद्बुत चमतकारों से भरे रहेंगे। इन चमतकारों के लिए इस विडियो को अंत तक देखें। इन महीनों के दोरान आप रत्याशित की उम्मीद करें क्योंकि मैं आपको लुभावने चमतकार और आशीरवाद देता हूँ, इस सप्ताह के समाप्त होने से पहले मैं आप पर आशीरवाद बरसाऊंगा। आपको प्रचुरता, स्वास्थ्य, आनंद और विता में सुधार होगा, रिष्टे बहतर होंगे और स्वास्थ्य में सुधार होगा। मैं आपके जीवन को गहराई से बदलने के लिए काम कर रहा हूँ। जैसे जैसे आप चिंताओं को दूर करेंगे, आपका दिल खुशी से भर जाएगा। मैं तुम्हें अभाव से प अपचार, स्वतंत्रता, धन और अच्छे स्वास्थे की व्यवस्था की है। प्रत्य एक दिन विकास, सफलता और प्रचुरता लाता है। मेरा विश्वास करो और तुम अपने जीवन में दिव्यकृती को प्रकट होते देखोगे। मेरे उपहारों को गले लगाओ और त इससे भविश्य सफलता, प्यार और संतुष्टी से भरा हो। यदि आप खुले तौर पर कहते हैं महादेव जी ही प्रभू हैं और सच में विश्वास करते हैं कि भगवान ने उन्हें मृतकों में से उठाया तो आपको मोक्ष प्राप्थ होगा। हर हर महादेव टाइप मोड है। आशू, चिन्ताओं और तनाव को अलविदा कहें। पुनर्स्थापना का मौसम आपके सामने है जहां खोए हुए अवसर और समय वापस मिलेंगे। प्रचुर्ता, मजबूत स्वास्थ्य, बैलगाम आनंद और असीम खुशियों से भरपूर जीवन ही आपकी न आप एक बड़ी सफलता के कगार पर हैं। वित्तिय स्वतंत्रता, उन्नत स्वास्थ्य अनुभव और सच्चे प्यार की खोज के लिए तयार रहें। मेरा आशीरवाद आपके परिवार, वित्य, स्वास्थ्य और रिष्टों को प्रभावित करेगा और सकारात्मक परिव करतन लाएगा। महादेव जी के पास खुले दर्वाजों, नर्म दिलों, पुनर जीवित भविश्य और हस्तांत्रत आशीरवाद की चाबियां हैं। मैं घोशना करता हूं कि इस महीने के समाप्त होने से पहले आप भगवान के चमतकारों का मनमोहक द्रिश्य देखेंगे महादेव जी की ओर से महत्वपूर्ण छलांगों, अद्बूत आशीरवादों और आनंद दायक आश्चरियों के लिए स्वयम को तैयार करें। दर्द और दिल के दर्द के बीच भी इस सप्ताह के असाधारन चमतकारों में अच्छाई और प्रकाश हमेशा अंधेरे पर विजय प्राप्त करेंगे। भाग्यशाली संख्या 1111 में आपके लिए धेर सारा प्यार, शांती और चमतकार भेज रहा हूं। उन्हें गले लगाने के लिए अपनी बाहें पहलाएं, जिससे वे आपको आशा, खुशी और अटूट विश्वास से भर दें। इसे भय, तनाव और दर्द को छोड़ दें, क्योंकि मैं उन्हें दूर कर दूँगा। अपने आपको मेरी शांती, प्रेम, उपचार और आशीरवाद से भरें। मुझ पर भरोसा रखीं और मैं आपकी लड़ाई लड़ूँगा, तूफानों को शांत करूँगा, और बेजोर खुशी और शांती लाऊंगा। मैं आपकी पूजा सुनता हूँ और चमतकार करता हूँ। जब चीजे असंभव लगती हैं, तो मैं रास्ता बना लेता हूँ। सपनों से परे चमतकारों के लिए मेरी शक्ती पर भरोसा रखें। उपचार, सफलताई और आशीरवाद रहे हैं। 2023 आशीरवाद की एक टेपेस्ट्री है। अच्छे स्वास्थ्य, ताजा अवसरों और प्रचुरता की अपेक्षा करें। आपका बैंक बेलेस बढ़ेगा। मैं एक वफादार प्रदाता हूँ। आशीरवाद देने के लिए स्वर्ग के दर्वाजे खोल रहा ह तुम जो कुछ भी करोगे उसमें आशीरवाद मिलेगा। उपचार आपके परिवार तक फैल जाएगा और चमतकार तभी आएंगे जब जरूरत होगी सब महादेव जी के नाम पर। जीवन के पथ पर यात्रा करते समय मेरे इन शब्दों को याद रखें। आपकी यात्र आप मेरी दिव्य सुरक्षा के अधीन हैं, सभी खत्रों से सुरक्षत हैं। मैं आप पर आशीरवाद बरसा रहा हूँ, उन्हें आप पर बरसा रहा हूँ। अपना दिल खोलें और उन्हें अंदर आने दें। अपने जीवन में होने वाले चमतकारों पर विश्वास करें आत्म विश्वास के साथ चलें, क्योंकि आप कभी अकेले नहीं होंगे। मैं तुम्हारे साथ हूँ, हमेशा और हमेशा के लिए। भाग्यशाली संख्या 888 आपके जीवन को सुशोभित करने वाले चमतकार विश्वास की अविश्वस्निय शक्ती और आपके लिए मेरे म में मौझूद असीम प्रेम को प्रकट करें। अब आपके लिए सम्रिद्धी, खुशी और सफलता का अनुभव करने का समय आ गया है। पैसा आपकी और सहजता से प्रवाहित होगा, और महादेव जी की कृपा से आपके जीवन में प्रचुरता के प्रवेश से आप चकेत रह जाएंगे। यदि आपको इसकी आवश्यक्ता है तो 888 टाइप करें। मेरे बच्चे आज मेरी बातों पर विश्वास रखो। उन्हें अपने दिल में गहराई तक उतरने दें, अपने भीतर आशा जगाएं। विश्वास रखें कि समय आने पर चमतकार प्रकट आप पर प्रचुर्ता, अच्छे स्वास्थ्य, आनंद और परिवर्तन की वर्शा हो। ये आशीरवाद आपके मार्ग को रोशन करें, आपको उस जीवन की और मार्ग दर्शन करें जिसका आप नेतरित्व करना चाहते हैं। महादेव जी आपको आने वाले दिनों में जब चुनोतियां और बाधाएं उत्पन हो, तो आशानक होएं। अपनी चिन्ताओं को भगवान को सौपें और वो आपको समाधान। और शान्ती प्रदान करते हुए हर कठिन परिस्थिती से बाहर निकालेगा। भगवान की योजना पर भरोसा रखीं, क्योंकि ये आप को जीत की ओर ले जाएगी। जिस तरह एक प्यार करने वाला पिता अपने बच्चों की देखभाल करता है, उसी तरह भगवान भी अटूट प्रेम और सुरक्षा के साथ आपकी देखभाल करता है। कमजोरी के क्षणों में, याद रखें कि महादेव जी की शक्ती आपकी कमजोरियों के माध्यम से चमकती है। वो आपको किसी भी बाधा को दूर करने के लिए सशक्त करेगा। भरोसा रखें कि ये नया सप्ताह धन दौलत की खुशिया, खूबसूरत पल, उलेखनी या ल भाग्यशाली संख्या 555 जब आप निराश महसूस करेंगे तो भगवान आपके जीवन में खुशियां भर देंगे। और जब मार्ग दुर्गम प्रतीत होगा, तो महादेव जी आपके लिए मार्ग बना देगा। मैं तुम्हारा भगवान हूँ और जब तक तुम सांस योगी मैं तुम्हारी देखभाल करूंगा। मैंने तुम्हें बनाया है और मैं तुम्हारी सहायता, सुरक्षा और बचाव के लिए हमेशा मौजूद हूँ। यदि आपको भगवान पर भरोसा है तो 555 टाइप करें। महादेव जी का आशीरवाद प्राप्त करने के लि इसे आगे देखी, इस संदेश में कुछ ऐसा है जो आपकी जीवन में प्रचुरता प्रकट करने में मदद करेगा। कृपिया इसे नजर अंदाज न करी।